भगवान कृष्ण को कई हिंदू समुदायों द्वारा सर्वोचा देवता माना जाता है। पौरानिक कहानियों में उन्हें अक्सर एक इश्वर बच्छे, मस्खरा, एक आदर्ष प्रेमी और दिव्यनायक के रूप में चित्रित किया जाता था। जो एक मंत्रमुगध करने वाले व्यक्तित्व को दिखाते थे। भगवान विश्णू के भगवान कृष्ण के अवतार के दौरान उन्होंने मानव जाती को कई सबक दिये। जो लोग संधर्ष कर रहे हैं और अच्छाई की तलाश कर रहे हैं, उन्हें भगवान कृष्ण से एक आदर्ष इंसान बनने के बारे में कुछ सबक सीखना चाहिए। यहां छे अद्भुत गुन हैं जो हमने भगवान कृष्ण के शांदार जीवन से एकत्र किये हैं। एक हमेशा आवाज उठाएं और महिलाओं की रक्षा करें। जब भी आप देखें की महिलाओं को वस्तु के रूप में इस्तिमाल किया जा रहा है, सामगरी के रूप में इस्तिमाल किया जा रहा है, या छेर छाड की जा रही है, तो आपको खड़े होकर विद्रोह करना चाहिए। महाभारत की कहानी अगर आपको याद हो तो जब कॉर्वों ने पूरे दर्बार के सामने द्रौपदी को नीचा दिखाने की कोशिश की तो कृष्ण द्रौपदी के लिए खड़े हो गए। उसके अपने पतियों ने उसे एक ऐसी संपत्ती के रूप में सोचा जो उन्होंने एक खेल में खोदी है और विरोध करने के लिए एक पेशी नहीं ली। यह कृष्ण ही थे जिन्होंने द्रिश्य में कदम रखा और उन्हें एक साड़ी भेट की। 2. जिसे आप प्यार करते हैं उसे कभी ना छोड़ें। भगवान कृष्ण एक देश के साथ शासन करने के लिए युद्ध लड़ने के लिए राक्षसों को जीतने के लिए और कई अन्यसंघर्षों के माध्यम से अभी भी अपने जीवन में अपने पसंदीदा संगीत को स कफलता पूर्वक विक्सित करने में काम्याब रहे। उन्होंने अपनी अन्य प्रतिबधताओं के कारण संगीत के प्रति अपने जुनून को कभी पीछे नहीं हटने दिया। उन्होंने अपनी बासुरी वादन का भरपूर आनंद लिया, जीवन्त धुनों से सभी को मंत् प्रतिस परधा की इस क्रूर दुनिया में रिष्टे हमेशा पीछे छूट जाते हैं। लेकिन भगवान कृष्ण की कहानी की कैसे उन्होंने अपनी दोस्ती को बहुत प्यार और सच्छे सनेह के साथ महत्व दिया, आपको दोस्ती के कुछ प्रमुख लक्ष देता है। ए उनके परिवार का गुजारा मुश्किल से होता था। कृष्ण से मिलते समय सुदामा, कृष्ण को एक सुन्दर उपहार देना चाहते थे, लेकिन उनके पास खरीदने के लिए पैसे नहीं थे। इसलिए उसने उसे एक मुर्थी चावल उपहार में दिया, जो उसके पास एश्वर्य पूर्ण होने के बावजूद भगवान कृष्ण ने इसे इतने हर्शोलास के साथ स्वीकार किया। क्योंकि यह उनके बचपन के मित्र का उपहार था। लेकिन एक बार वहां रहने के बाद सुदामा अपनी समस्या अपने मित्र कृष्ण पर नहीं थोप घर वापस आने पर सुदामा अपने घर को देख कर चकित रह गए। क्योंकि वह सोने में तबदील हो गया था और सभी प्रकार के कीमती पत्थर और धन थे। भगवान कृष्ण सच्चे मित्र होने के नाते सुदामा के एक शब्द भी कहे बिना सुदामा की दूरदशा को समझ गए। यही दोस्ती का असली मतलब है। चार, विनम्र और उदार बने। भगवान कृष्ण ने शांदार द्वार का पर शासन किया, जो किसी राजा से कम नहीं था। कुरुक्षेत्र युद्ध के दौरान इस सर्वोचब यक्ती ने एक विनम्र सारथी की भूमिका भगवान कृष्ण सादगी के अवतार थे और सारथी के रूप में उनकी भूमिका सत्य का प्रमान है। इसी तरह व्यक्ती को भी अपने जीवन में विनम्र होना चाहिए। यह आपको वास्तविक लोगों के साथ वास्तविक संबंध विक्सित करने में मदद करता है। 5. अपने आपको नीचा मत देखो। कभी भी अपने आपको नीचा मत देखो। लोग आपके बारे में जो कहते हैं उसे आपको हीन महसूस कराने की अनुमती न दें। आप अपने तरीके से अध्वितिय हैं। जब भी आप अपने आपको सहज रूप से आंखते हैं, तो हर बाराप अपने आत्म सम्मान पर गंभीर प्रभाव डाल रहे होते हैं। 6. माता पिता के प्रती कर्तव्य प्रिश्न एक शिशू के रूप में अपने जन्म माता पिता से एक छोटे से गाव गोकुल में सुरक्षित स्थान पर ले जाया गया ताकि दुष्ट राजा कांस से उसकी सुरक्षा हो सके। उनके माता पिता को कंस के हाथों यातनाएं जेलनी पड़ी उनका जीवन दुखों में दूबा हुआ था। जब भगवान कृष्ण वयस्कता में पहुँचे और अपने माता पिता की सच्चाई के बारे में पता चला, तो उन्होंने एक चरवाहे के रूप में अपना लापरवा जीवन छोड़ दिया और अपनी जान जोखिम में डाल कर कंस को हरा दिया। उन्होंने अपने माता पिता को कंस के चंगू से मुक्त कराया और अपने माता पिता द्वारा अपना कर्तव ये निभाया। इसलिए भगवान कृष्ण के गुन एक व्यक्ति को अच्छा बनने के लिए पर्याप्त हैं।